नमस्कार दोस्तों, डिफेंस न्यूज़ हिंदी में आपका स्वागत है। आज की खबरें। क्या एलियंस ने भेजा मैसेज? अंतरिक्ष में आठ अरब साल की यात्रा कर रेडियो तरंगों का एक समूह धरती तक पहुँचा है। यह रहस्यमय और ताकतवर रेडियो सिग्नल अब तक देखे गए सबसे दूरस्थ और ऊर्जावान रेडियो संकेतों में से एक है। ऐसे सिग्नल को फास्ट रेडियो बर्स्ट यानी एफ कहा जाता है। एफ रेडियो तरंगों की बहुत तेज चमक जो केवल मिली सेकंड तक चलती है उसको कहते हैं। लेकिन ये आते कहाँ से हैं, ये सवाल वैज्ञानिकों को परेशान करता रहा है। हम अभी भी नहीं जानते कि इन रेडियो सिग्नल्स को कौन या क्या भेजता है। फास्ट रेडियो बर्स्ट भले ही पलक झपकते ही गायब हो जाते हों, लेकिन ये पूरी पूरी आकाश गंगा से अधिक चमत्कार चमकदार हो सकते हैं। पिछले कुछ सालों में सैकड़ों एफ आर बीज डिटेक्ट किए गए, लेकिन उनके सोर्स का पता नहीं लग पाया है। ऐसे सिग्नल क्यों होते हैं अहम? वैज्ञानिकों को लगता है कि एफ आर बीज की मदद से हम ब्रह्मांड को बेहतर ढंग से समझ सकते हैं। कुछ रिसर्चर्स का मानना है कि एफ आर बीज शायद मैग्नेटर्स से जुड़े हो सकते हैं। मैग, मैग्रेटर बेहद अधिक ऊर्जा वाले अवशेष होते हैं जो तारों में विस्फोट के बाद पीछे छूट जाते हैं। अगला, डोनाल्ड ट्रंप बोले, अगले हफ्ते PM मोदी से मिलूंगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वीकेंड पर अमेरिका के लिए रवाना होंगे। 21 से 23 सितंबर के बीच PM मोदी अमेरिका में रहेंगे। क्वाड देशों के शिखर सम्मेलन के अलावा PM मोदी वहां कई इवेंट्स में हिस्सा लेंगे। इस बीच पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अगले हफ्ते मोदी से मुलाकात करेंगे। मिशिगन में चुनाव प्रचार के दौरान ट्रंप ने यह घोषणा की। हालांकि उन्होंने और कोई जानकारी नहीं दी। विदेश मंत्रालय या पीएमओ की तरफ से भी अभी ट्रंप और मोदी की मुलाकात को लेकर कुछ नहीं कहा गया है। अगला, लेबनान में हिजबुल्ला के हजारों ऑपरेटिव्स को पेजर के जरिए निशाना बनाया गया। लेबनान में मंगलवार को हजारों पेजर एक साथ फट पड़े। सफेद बेहद सोफिस्टिकेटेड तरीके से किए गए हमले में कम से कम नौ लोग मारे गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक करीब 2800 लोग घायल हैं, जिनमें से एक ईरानी राजदूत भी शामिल है।
यह हमला हिजमुल हिजबुल्ला समूह के सदस्यों का निशाना बनाकर किया गया था। तमाम सोर्सेज के हवाले से हमले के पीछे इसराइल का हाथ बताया गया है। हिजबुल्ला ने इसराइल के खिलाफ जवाबी एक्शन की धमकी दी है। जिन पेजर्स में धमाका हुआ, पहले उनके ताइवान में बने होने की बात सामने आई थी। हालाँकि ताइवान कंपनी गोल्ड अपोलो के मुताबिक इन्हें एक यूरोपियन डिस्ट्रीब्यूटर ने बनाया था। अगला, परमाणु जंग की पुतिन ने कर ली तैयारी, आर्कटिक सागर में मिले हैं सबूत। रूस यूक्रेन युद्ध में अब परमाणु हमले का खतरा और बढ़ गया है। द सन की सनसनीखेज रिपोर्ट के मुताबिक पुतिन परमाणु जंग से बस कुछ ही दूर कदम दूर कदम खड़े हैं उनके। रूस ने आर्कटिक सागर में परमाणु विस्फोट की पूरी तैयारी कर ली है। नॉर्थ अटलांटिक संधि संगठन यानी नाटो की सीमा के करीब फ्लाइंग चेरनोबिल परीक्षण स्थल पर इसके सबूत भी मिले हैं। सैटेलाइट तस्वीरों के अनुसार रूस परमाणु जंग से पहले आर्कटिक सागर में 1990 के बाद पहला परमाणु परीक्षण करने जा रहा है। नाटो सीमा पर इसके लिए जरूरी रेडियोधर्मी स्पाइक की मौजूदगी का पता भी चला है। इससे यूक्रेन समेत नाटो और अमेरिका में खलबली मच गई है। अगला, जापान के निकटवर्ती क्षेत्र में घुसा चीनी युद्धपोत। जापान के जल क्षेत्र में चीनी युद्धपोत घुस जाने से हलचलें तेज हो गई हैं। जापान ने दावा किया है कि एक चीनी विमानवाहक पोत ने आज पहली बार उसके निकटवर्ती जल क्षेत्र में प्रवेश किया। जापान के रक्षा मंत्रालय ने कहा, यह सैन्य युद्धाभ्यास की श्रृंखला में नवीनतम है, जिसने पड़ोसियों के बीच तनाव बढ़ा दिया है। चीनी वाहक अपने दो विध्वंसकों के साथ जापान के दक्षिण योनागुनी और इरियोमोट द्वीपों के बीच से गुजरा, जो जापानी खेमे में खलबली मचा गया। अगला, किम जोंग है कि मानते ही नहीं, इस बार जापान में दाग दी दो बैलिस्टिक मिसाइल। किम जोंग अपनी हरकतों के कारण हमेशा ही खबरों में रहे हैं, क्योंकि वो मानते ही नहीं, जो सोच लिया वो करते हैं। इस बार दक्षिण कोरिया से लेके जापान तक और अमेरिका भी उत्तर कोरिया की हरकतों से हैरान है। इस बार किम जोंग ने फिर दो बैलिस्टिक मिसाइलों का परीक्षण किया है, जो आ जाकर जापान के क्षेत्र में गिरी हैं। पिछले दस दिनों में यह तीसरी बार है जब उत्तर कोरिया ने बैलिस्टिक मिसाइल दागा है। अभी कुछ दिन पहले ही दक्षिण कोरिया के समुद्री क्षेत्र में भी जिम कोंग ने जिम किम जोंग ने बैलिस्टिक मिसाइल दागी थी। धन्यवाद।